यहाँ पर और हम अगले सेशन को भी आगे बढ़ाएँगे क्योंकि हमारे साथ कुछ और खास मेहमान भी इस वक्त बने हुए हैं जिन्होंने इस कार्यक्रम को सार्थक बनाया है, इस कार्यक्रम को बेहतर बनाया है और इसीलिए चर्चा करना बहुत जरूरी है। हर एक पहलू को हम छूने की यहाँ पर से कोशिश कर रहे हैं। मकसद बस यही है कि कुछ ऐसा निकल कर आ पाए जो कि आपके दिलों में है, जो कि छूट रहा है, उसको हम यहाँ पर जानने की, पहचानने की कोशिश कर रहे हैं और ये कोशिश जो है वो आगे भी जारी रहने वाली है। इस वक्त मंच पर हम कुछ और खास मेहमानों को आमंत्रित करना चाहेंगे। मैं मंच पर इस वक्त मिस्टर राजेश सचान जी, सचदेवा जी को आमंत्रित करना चाहूँगी। मिस्टर राजेश सचदेवा डायरेक्टर हैं एमडी बायोकोल्स के, ग्रुप ऑफ कंपनीज के, पर्यावरण रक्षक के नाम से भी जाने जाते हैं। प्लीज सर मंच पर आइएगा और इसके साथ ही मैं चाहूंगी अभिनव त्रिपाठी जी आप भी मंच पर आ जाइएगा। एमडी हैं एडवांस बायो केयर इनपुट्स के, manufacturer of organic fertiliser and bio fertiliser के। प्लीज आप भी मंच पर आएगा और चर्चा की हम शुरुआत करेंगे। मेरे सहयोगी कुंदन आप भी प्लीज मंच पर आ जाएगा और यहाँ पर हम कुछ और चीजों को भी जानने की कोशिश करेंगे। तो ये अलग-अलग सेक्टर से हम जानने की कोशिश कर रहे हैं और अब इस पैनल को भी हम आगे बढ़ाते हैं और इस चर्चा की शुरुआत करते हैं। Kundan, over to you.
शुक्रिया शिल्पा। तो हमारे साथ दो मेहमान मंच पर मौजूद हैं, तो इनकी कंपनी और ये किस तरीके से काम करते हैं और कृषि के क्षेत्र में किस तरीके से ये किसानों को और किसानी को आगे बढ़ाने का काम करते हैं, इस पर बातचीत कर लेते हैं। राजेश सच-, सचदेवा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आपकी जो कंपनी है सर, ये किस तरीके से काम करती है और क्या करती है, हमारे दर्शकों को बता दीजिए।
हमारी कंपनी पिछले 24 सालों से बायो फर्टिलाइज़र, ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र में काम कर रही है और किसानों की माली दशा कैसे सुधारी जाए, ज़मीन की उपजाऊ शक्ति को कैसा बढ़ाया जाए, उसके ऊपर हमारी कंपनी काम करती है।
आपको पर्यावरण मित्र भी कहा जाता है, क्यों है ये? आ, इसके पीछे की वजह क्या है?
आजकल आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे हमारे यहाँ धान की फसल कटती है, बहुत एक शोर होता है कि जो धुआँ है पराली के कटने के बाद जो किसान पराली को जलाते हैं, वो ज़्यादातर हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश को उसका जिम्मेदार ठहराया जाता है।
जी।
इसके ऊपर हम लोगों ने काम किया। हमारी टीम ने आईआरआई के साइंटिस्ट पूसा के साथ मिलके हम लोगों ने रिसर्च किया और आज से लगभग 3-4 साल पहले हम लोगों ने एक डीकम्पोजर ऐसा निकाला जो फसल अवशेष को गलाकर उसकी खाद बना देता है। फसल अवशेष चाहे हमारी पराली हो, चाहे किसी भी फसल का हो, केले की जो फसल खासकर यूपी में होती है, इसका बहुत बड़ा हिस्सा शहर में गंदगी भी फैलाता है, एक्सीडेंट का कारण भी बनता है, उसको डीकम्पोज करना बहुत मुश्किल है। फसल अवशेष कोई हो, हमारा जो डीकम्पोजर है उसको 40 से 50 दिन के अंदर अच्छे तरीके से गलाकर एक खाद बना देता है। तो इसलिए हमने बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। ये आपकी बात बिल्कुल सच है कि हमारी कंपनी को पर्यावरण रक्षक भी कहा जाता है। हम लोगों ने पिछले काफ़ी सालों से, जैसे मैंने आपको बताया, हम लोग इस पे काम कर रहे हैं। हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश की सरकारों को अपनी डीकम्पोजर की किट दी है, जो मैं साथ में भी लाया हूँ, दिखाता हूँ दर्शकों को। ये एक डीकम्पोजर की किट है जिसका किसान घर पे घोल बना के अपने एक एकड़ की पराली यानी कि ढाई टन कचरे से इसकी खाद बना सकता है। इसका अगर स्प्रे उसके ऊपर कर देगा, चाहे हमारा घर का वेस्ट हो, चाहे हमारा फसल का वेस्ट हो, तो 45 दिन के अंदर अच्छे तरीके से गल के वो खाद बन जाता है। तो इसके ऊपर हम लोग काम हम लोगों ने किया है। सरकारें भी हमें उस पर हेल्प कर रही हैं। उत्तर प्रदेश सरकार भी इस साल 17 लाख किट का उन्होंने डिमांड किया है। हरियाणा में 5 लाख किट का डिमांड किया है गवर्नमेंट ने, और पंजाब गवर्नमेंट भी इसके ऊपर अभी विचार कर रही है, तो शायद वो भी लेगी। तो इससे बहुत बड़ा एक योगदान हम लोगों ने सच में इतने लाख किसानों को पराली जलाने से रोका है, जिसका पोल्यूशन वायुमंडल में नहीं गया है। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ।
उत्तर प्रदेश के किसान हालाँकि अब समझदार हैं, पराली जलाने का आरोप उन पे कम लगता है। पंजाब और हरियाणा, हरियाणा के किसानों पर ये कहा जाता है कि वो पराली जलाते हैं, आ, लेकिन आप कह रहे हैं कि डिमांड उत्तर प्रदेश से ज़्यादा है आपके किट की और पंजाब हरियाणा से कम है, ऐसा क्यों है?
जो उत्तर प्रदेश का किसान है उसके पास लैंड होल्डिंग कम है, जो हरियाणा पंजाब का किसान है उसके पास लैंड होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा है। यानी कि अगर वो किसान एक किट भी लेता है, उसके जो घोल को जब वो मल्टीप्लाई करता है तो 10 से 20 एकड़ तक भी इसका इस्तेमाल कर सकता है। यानी कि नंबर ऑफ फार्मर्स यहाँ ज़्यादा है, इसलिए किटों का मुझे लगता है कि ज़्यादा आना इसलिए ज़रूरी है। वो वहाँ के किसान के पास ज़मीन ज़्यादा है, अगर 20 एकड़ का किसान है या 25 एकड़ का किसान है तो भी वो एक या दो किट से अपना काम चला लेता है, क्योंकि एक फंगल बेस एक प्रोडक्ट है तो ये मल्टीप्लाई हो जाता है। तो यहाँ का अगर किसान एक एकड़ या दो एकड़ का है तो उसको भी एक किट की आवश्यकता पड़ती है। तो इसलिए बाकी कुछ फंड मैनेजमेंट का भी रहेगा। उत्तर प्रदेश का जो है क्षेत्रफल भी ज़्यादा है, इस ज़रिए से भी कुछ कहा जा सकता है कि ये यहाँ डिमांड ज़्यादा रहती है।
ठीक है, हमारे साथ एक और मेहमान है अभिनव त्रिपाठी जी। आप, आपकी कंपनी आप क्या काम करती है, जरा दर्शकों को ये समझा दीजिए, बता दीजिए।
Firstly I will thanks to all who जो भी इस कार्यक्रम को मीडिया के माध्यम से सुन रहे हैं या समक्ष बैठे हुए हैं। I am speaking on behalf of Abhinav Tripathi. उन्होंने कहा है कि आप थोड़ा विस्तृत में बताइए।
जी जी ठीक है।
तो हमारी जो कंपनी है वो प्रदेश सरकार द्वारा चलाई जा रही फूलों की खेती, जो किसानों के लिए एक महत्वपूर्ण, मैं कहूँगा कि अगर if I can say in word कि ये उस बात को सार्थक करती है कि किसानों की आय दोगुनी नहीं, मैं तिगुनी के लिए I am sure, because फूलों की खेती का आप सभी जानते हैं कि हर क्षेत्र सजावट का माध्यम हो, स्वागत का माध्यम हो, जिस भी माध्यम से चाहें फूलों का उपयोग निरंतर बढ़ता जा रहा है। हमारी कंपनी जो फ्लावर सीड होते हैं, इम्पोर्टेड सीड भी और हमारे इंडोजीनियस सीड, वो हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के माध्यम से किसानों को प्रदान करती है। जो सबसे बेहतर समस्या जो या का समाधान हमारी सरकार में हुआ है वो यह हुआ है कि जो बीज पहले इंपोर्ट होता था केवल उसी की डिमांड होती थी, अब इस सरकार में जो इंडोजीनियस सीड है उसकी भी डिमांड बढ़ रही है और किसानों को इसमें फ़ायदा हो रहा है।
जी, किसानों को इससे जोड़ा कैसे जा रहा है? क्योंकि आ, किसान जो है फूलों की खेती अभी भी बहुत कम किसान करते हैं, मैं देखता हूँ, हालाँकि डिमांड जितनी है सप्लाई तो हो पा रही है, लेकिन किसानों को जोड़ने के लिए आपकी कंपनी कैसे काम करती है?
किसानों को जोड़ने के लिए मूलतः उद्यान विभाग द्वारा प्रत्येक जनपद में ब्लॉक स्तर पर योजनाएँ चलाई जा रही हैं। उसी ब्लॉक के अंतर्गत कार्यक्रम कराया जाता है जहां पर ये जितने भी उन्नत किसान हैं उनके द्वारा ये जानकारी मांगी जाती है कि अगर हम फूलों की खेती करना चाहें तो किस प्रकार से हम इसको करें, कैसे इसका क्लस्टर बने। तो प्रदेश भर में प्रत्येक ब्लॉक में एक क्लस्टर बना करके सभी जानकारियाँ किसानों तक पहुंचाई जा रही हैं और उनके फीडबैक के आधार पर किस ब्लॉक में कौन सा कृषक किस खेती को करना चाह रहा है, जैसा भी वो मांग करते हैं उस मांग पत्र के आधार पर प्रदेश सरकार द्वारा उस ब्लॉक उस जनपद में वह योजना कराई जा रही है।
ठीक है सचदेवा जी, आप ये जो किट दिखा रहे हैं ये चमत्कारी है और ख़ास तौर पर देखिए अब तो अक्टूबर नवंबर का महीना आने वाला है जब दिल्ली एनसीआर का जो ख़ास तौर पर इलाका है वहाँ पर गैस चैम्बर बन जाता है और आपका ये, ये आपकी जो किट है ये चमत्कारी है। कितने सालों से सर आप ये काम करें और, और ये किट सभी किसानों के हाथों तक क्यों नहीं पहुंचे अभी तक?
देखिए, जैसे मैंने आपको बताया कि हमारी कंपनी 24 साल पुरानी है, अभी हमने 15 सितंबर को ही 25वें साल में प्रवेश किया है और पिछले तीन से चार सालों से हम लोग ये किट तैयार की है। तो इस किट में किसान को घर पे घोल बनाना पड़ता है, फिर उसका स्प्रे करना पड़ता है। तो इसका थोड़ा सा उपयोग करना किसान इजी वे में चाहता है कि और ज़्यादा इजी इसको कैसे हो तो मैं इसको कर लूँ, क्योंकि किसान आज जो है ना पुराने किसान रहे नहीं जिनको ज़्यादा मेहनत करने की आदत हो। तो हमने इसकी दिशा में काम किया है। फर्स्ट साल का एक ट्रायल लग गया है कि एक हमने पाउडर का इसका आविष्कार किया है कि ताकि वो सीधा पानी के अंदर डाला जाए और उसका स्प्रे कर दिया जाए। तो मुझे लगता है कि अगले साल तक वो उसकी परमिशन वगैरह सब मिल जाएगी। आईआरआई के साथ हम लोगों ने ट्रायल लगाए हैं, कुछ स्टेट में भी हम लोगों ने ट्रायल लगवाए हैं। आधा किलो पाउडर का जो डिब्बा है वो 200 लीटर पानी के ड्रम के अंदर डाल के अगर पराली के ऊपर सीधा स्प्रे कर दिया जाएगा तो मुख्यतः किसान उसको ज़्यादा प्रयोग करने लग जाएंगे। और जैसे आजकल देख रहे हैं कि ड्रोन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी धीरे धीरे आ रहा है और उसकी दिशा में भी हम लोग काम कर रहे हैं कि आने वाले समय में 10 लीटर पानी के साथ ही जो ड्रोन टेक्नोलॉजी है उसके द्वारा ही हम अपनी दवाई का स्प्रे करवा दें और इसका इस्तेमाल सभी किसानों की पहुंच के अंदर आ जाए और करना भी आसान हो। तो इसमें थोड़ा सा मेथड है, तीन चार दिन लगते हैं उसको इसका घोल बनाने में, इसलिए कुछ किसान हो सकता है इसको ना कर पा रहे हों या ना करना चाहते हो। जलाना उनको आसान लगता है क्योंकि उनको तो सिर्फ एक माचिस की तीली लगानी है, वो सबसे बड़ा उनको आसान लगता है। तो इसलिए धीरे धीरे समय लगेगा, कोई भी समय काम करते हैं हम नया तो उसमें जब फ़ायदा लगता है, किसान किसान को देखता है तभी सीखता है। पहले से काफ़ी अवेयरनेस बढ़ी है।
जी बिल्कुल। आप अभिनव त्रिपाठी जी के बिहाफ पर बोल रहे हैं, मैं नाम एक बार बता दिए तो हमारे लिए बातचीत कर, सॉरी जी उपाध्याय जी, फूलों की खेती पारंपरिक खेती से कितनी अलग है और क्या चुनौतीपूर्ण है ये खेती, या फिर पारंपरिक जो खेती किसान करते हैं उससे कम लागत है, कम मेहनत है, क्या अंतर है दोनों खेती में, समझा पाएंगे तो बेहतर होगा।
अमित उपाध्याय, अमित उपाध्याय। हाँ हाँ, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। अगर विस्तृत रूप में बताया जाए तो अब मैं एक उद्यमी हूँ। आज से पाँच साल पहले मैं भी खुद एक कृषक ही था।
जी।
फूलों की खेती, सिंचाई, निराई गुड़ाई खेती की जो मुख्यतः मैं कहता हूँ जिसको कहा जाता है कि बहुत मेहनत है, वो खेती, सभी खेती जो है मेहनत के बल पे की जाती है, परंतु जितनी निराई गुड़ाई सिंचाई अन्य फसलों में होती है, संभवतः उतनी ही निराई गुड़ाई सिंचाई इस फसल में होती है। और फूलों की खेती का सबसे बड़ा जो मैं कहूँगा कि फ़ायदा किसानों को है कि यह एक नकदी फसल है। कम समय में मैं मानता हूँ कोई भी फूलों की खेती 90 दिन में आपको पककर तैयार हो जाती है, जिसको आप 90 दिन के अंदर बाजार में ले जा करके उचित मूल्य प्राप्त कर सकते हैं।
ठीक है, राजेश सचदेवा जी, आपकी जो कंपनी है वो किसानों की आय बढ़ाने में कितनी मददगार, चूँकि आप करीब ढाई दशक से आप काम करें किसानों के बीच में, तो आपकी कंपनी किसानों की आय बढ़ाने के लिए क्या कर रही है?
किसान अभी तक केमिकल फर्टिलाइज़र का ही इस्तेमाल करता है, रासायनिक पेस्टिसाइड का इस्तेमाल करता है। हम लोग उसका अल्टरनेट उसको देते हैं कि उसको रासायनिक खादें कम करना है और अपने ऑर्गेनिक खादों का इस्तेमाल ज़्यादा करना है। और इसके साथ साथ अभी हम क्या कर रहे हैं कि किसानों को पराली से खाद बनाना सिखा रहे हैं, या हम खुद भी हमने प्रोजेक्ट लगा रहे हैं। हम हर स्टेट गवर्नमेंट को हम लोगों ने अप्रोच किया है, भले वो हरियाणा की सरकार हो, उत्तर प्रदेश की सरकार हो, अभी जो माननीय कृषि मंत्री जी थे अभी आए थे प्रोग्राम के अंदर, उनको भी हमने अपना एक पत्र सौंपा है आज। तो जिनको हमने एक प्रपोजल दिया है कि हम दो एक गांव के अंदर एक ऐसा प्रोजेक्ट, मॉडल प्रोजेक्ट लगाना चाहते हैं जिससे किसानों को फर्टिलाइज़र बिल्कुल भी यूज नहीं करना पड़ेगा, पराली से ही हम जो है ना डीएपी का अल्टरनेट तैयार कर देंगे उसको, और उसको रबी और खरीफ के लिए खाद जो है खरीदना ही नहीं पड़ेगा। यानी कि उसके जो खेत का मोती है जिसको वो जला देता है, उसके खेत का मोती खेत में ही काम आएगा। हम इस तरह के अपने इन्वेस्ट जो करते हैं, अपनी खोज करते हैं, भिन्न भिन्न तरीक़ों से हम शुरू से लेके आज तक किसानों को ऐसा करने के योग्य बनाते हैं कि ताकि उसका जो है ना खर्चा कम हो जाए और पैदावार बढ़ जाए। तो निश्चित रूप से ही उनकी ज़मीन की जब उर्वरा शक्ति बढ़ती है, कीटनाशकों का हमला भी कम होता है, कीटनाशक उनको कम इस्तेमाल करने पड़ते हैं, कीड़ा कम लगता है फसल में, तो नेचुरल है कि उसका जो है ना उत्पाद भी अच्छे रेटों में बिकता है और उसकी आय बढ़ जाती है।
अमित उपाध्याय जी, आपने कहा फूलों की खेती फ़ायदे का सौदा है और कम वक्त में आप खेती कर सकते हैं, लेकिन आपकी कंपनी तक जो हमारे शो देख रहे हैं, जो लोग पहुंचना चाहते हैं, जो आपसे परामर्श लेना चाहते हैं, जो आपकी मदद लेना चाहते हैं, उनके लिए आप क्या बताना चाहेंगे कि किस तरीके से आपसे कांटेक्ट करें और वो मुनाफे का सौदा खेती कर पाए?
हाँ हाँ, इस बारे में मैं कहना चाहूँगा कि जिनके बिहाफ पर हम बोल रहे हैं, अभिनव त्रिपाठी जी यहाँ पर हैं, वो संभवतः उनकी कंपनी का मेन ऑफिस, हेड ऑफिस भी Lucknow में ही है।
जी।
तो डायरेक्ट उनके ऑफिस में जाकर ये जानकारी ली जा सकती है कि कैसे जो मटेरियल है जो किसान चाहता है वो उनको प्राप्त हो सके।
बाकी आपका जो है चैनल, इससे बड़ा क्या माध्यम है कि पूरा प्रचार प्रसार हो रहा है। तो Lucknow में उनका ऑफिस है और आप किसान वहाँ पर जान जाकर अपनी जानकारी ले सकता है, बीज, बल्ब, सीड सभी वहाँ प्राप्त कर सकता है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। दरअसल कृषि जो है वो फायदे का सौदा कैसे बने, इस पर हम चर्चा करें Krishi Conclave में। बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का, अभिनव जी आपका भी और हमारे साथ राजेश सचदेवा जी जुड़े थे, बहुत बहुत शुक्रिया आपका सर, धन्यवाद।
धन्यवाद।
बहुत शुक्रिया राजेश जी और अभिनव जी, आप दोनों का ही अपना समय देने के लिए बहुत ही शुक्रिया। और।